हेलो गाईज माई नेम इस विक्रम वेलकम सीटू स्ट्राइफ फूर प्रोग्रेस टॉपिक आपको पता लग गया होगा चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको सांचोर नजर आ रहा है जो कि उसका आज वर्तमान नाम है और राइट साइड में आपको मिल रहा है उसका प्राची नाम देखो सांचोर में आपको word मिल जाएगा सच सच क्या होता है? truth होता है, सच्चाई और सच को हम सत्या भी तो बोलते हैं तो सत्या से क्या आ जाएगा सत्यापुर और सच किसमे है? सांचोर में है सेकिंड है जैपुर जिसको पहले जै नगर कहते थे वैसे तो यह सिंपल है हमें यह पता है कि जैपुर किस ने बसाया था? स्वाई जै सिंग ने तो जै सिंग ने बसाया था तो उसका ही नगर कहते थे जै का नगर जैपुर को ठीक है? तीसरा है हनुमानगड हनुमानगड में आपको पता है प्राचिन में इसको बटनेर ही बोलते थे हनुमानगठ को फुर्थ है अजमेर फिफ्थ हमारा है डीग डीग को कहते थे दीर्ग वती डीग जो बरतपुर में है उसको दीर्ग वती कहते थे पहले इसको कैसी याद करना है देखो डीग से आ जाएगा डिगग में आपको पता है हम पानी को स्टोर करते हैं तो डिग्गी दीर्ग होनी चाहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा उसमें पानी स्टोर हो जाए जितनी बड़ी मतलब दीर्ग डिग्गी होगी उतना पानी उसमें स्टोर हो सकता है क्योंकि पानी की कम ही हो रही आगे क्या आगे तो दिर्ग होनी चाहिए डिगी तो यहां से दिर्ग से दिर्ग वति टिक लग जाएगा 6 हमारा है नागोर जिसको नाग दुर्ग वै नागाना कहते थे अब नागोर में आपको नाग मिल रहा है नाग दुर्ग में भी नाग मिल रहा है और नागाना में भी नागा आपको मिल जाएगा तो टिक लग जाएगा सेवन्थ है राम नगर जिसको पहले गंगा नगर कहते थे अब आपने ये मूवी देखी होगी राम तेरी गंगा मैली तो राम से राम नगर और गंगा से गंगा नगर टिक लग जाएगा एर्थ है जालरा पाटन ब्रिज नगर देखो जालरा पाटन में आपको मिल रहा है जालर और जालर किस के उपर बांधनी है हमने ब्रिज के उपर बांधनी है ब्रिज के उपर जालर बांधनी है तो वे लहराएगी और अच्छी लगेगी तो ब्रिज की उपर हमने क्या करने है जालर बांधनी है तो ब्रिज से आजएगा ब्रिज नगर बूंदी देखो बूंदी यहाँ पर मिल रहा है और वरंदावती में भी आपको क्या मिल रहा है वरंद मिल रहा है कहते हैं टेंथ हमारा है संग्राम पुरा जिसको पहले सांगा नेर कहते थे देखो आपको पता है राना जो सांगा है उसको हम संग्राम सिंग भी कहते हैं तो संग्राम पुरा को हम सांगा नेर भी तो कह सकते हैं संग्राम किसका नाम था राना सांगा का तो उसको सांगा नेर बना दिया ऐसी इसकी टिक लग जाएगा next है अलवर अलवर को कहते थे सालव परदीश देखो अलवर में आपको मिल रहा है लव और सालव में देखो पीछे से लव मिल रहा है आपको जो मैंने रेड कलर से दिखाये है तो दोनों में लव लव आ रहा है तो टिक लगा देना 12 हमारा है कोटा कोटा को कहते थे नंद गराम अब इसको कैसे याद करना है देखो नंद से आपको एक एक्टर याद आ जाएगा नंदू सबका बंदू होता था था ना मोवीज में नंदू किसको बोलते थे शक्ति कुपूर को जो प्राचीन जो मतलब पहले की जो मोवीज थी उसमें वो नंदू बड़ा आता था आजकल उसका जो रोल है वो काट दिया है आजकल मोवीज में नहीं आता तो काट दिया से कोटा और पहले आता था मोवीज में किस नाम से नंदू, सबका बंदू तो यहां से टिक लग जाएगा नंदू से उसका रोल काट दिया तो कोटा 13 है टॉंक अब यहां से जो यह जिले हैं उनके उपनाम स्टार्ट हो जाती है उपनाम की उपर मैंने एक वीडियो पहले भी बनाई हुई है उसमें से जो बाकी बच गए थे उसको मैंने इसी वीडियो में एड कर दिया उपनाम को याद करने का मतलब यह सेकिंड पार्ट उसका आ चुका है अब सबसे पहले क्या है देखो टॉंक टॉंक को कहते हैं प्राचीन बारत का टाटा नगर देखो एक बार मैं शोरूम में गया टाटा वाले की तो वहाँ पर मुझे किसी फ्रेंट ने देख लिया मैं गाड़ी लेना चाहता था टाटा की तो उसने मुझे टोक दिया वो मुझे बोला टाटा की गाड़ी नहीं लेनी यह तो वैसी क्या हो जाती है इसकी मैंटेनस खराब हो जाती है जैसी कि पहले गाड़ियां यह थी नैनो वगएरा इंडिगा वगएरा तो उसमें क्या होता है वो जल्दी क्या हो जाती है आवाज करने लग जाती है उसकी मैंटेनस अच्छी नहीं है तो उसने मुझे टोक दिया कि टाटा की गाड़ी नहीं लेनी तो यहां से टिक लग जाएगा 14 है सिरोही टोक से आजाएगा टॉंक सिरोही में है राज्य की देवनगरी कहते हैं इसको देखो जो भी हमारे देव देवता हैं उनके आगे हमारा क्या जुगता है सिर जुगता है सिर माथा हम उसी के आगे टेकते हैं न देवताओं के आगे तो यहां से देव से देवनगरी मतलब देवता और सिर जुगता है तो सिर से आजाएगा सिरोही 15 है चिताओडगड इसको कहते हैं राजस्थान का गौरव देखो चिताओडगड में आपको मिल रहा है तोड अगर आप दुश्मन की टांगे तोड देते हो तो आपके जो पडोसी है आपकी जो वाइफ है वो आपकी उपर क्या करती है गरव करती है तो गरव से क्या बना लेना आप गौरव उसको क्या हो जाएगा गौरव हो जाएगा आपकी उपर 16 है मातर कुंडिया राश्मी चिताओडगड में है ये इसको कहते है राजस्थान का हरी द्वार देखो मातर कुंडिया में क्या है मातर होता है माता तो हमारी जो मा होती है वो गर को कुंडी लगा कर कहां पर जाती है सुबह सुबह मंदिर में जाती है मतलब हरी के द्वार में जाती है माथा टेक ने तो मातर कुंडियां लगा कर कहां पर गई है हरी के द्वार में माथा टेक ने गई है तो यहां से टिक लग जाएगा 17 है बूंदी बूंदी को कहते हैं बावडियों का शहर देखो जब हम होटेल के उपर जाते हैं बूंदी लेने तो सबसे पहले क्या पुछेंगे उसका बाव पुछेंगे न तो बावडियों में क्या मिल रहा है आपको बाव मिल रहा है वैसे तो बैसे बालू वाला बाव होता है लेकिन आपको टिक करने के लिए याद करने के लिए इसको याद रखना है कि बूंदी का बाव पुछेंगे तो बाव से बावडियों का शहर इसके बाद है 18 उदयपुर राड़स्थान की जिंक नगरी कहती है और जिंक आपको पता है जिंक को हम हिंदी में क्या कहते है जस्ता कहते है तो यहाँ पर जस्ते के लिए ट्रिक क्या बनेगी देखो ओ दया कर लो कुछ तो सस्ता कर लो और नहीं तो जस्ता ही सस्ता कर लो मतलब महंगाई आपको पता है बाजार में बहुती ज़्यादा बढ़ रही है तो हमने क्या बोला ओ दया कर लो कुछ तो सस्ता कर लो मतलब जो भी चीज पूछते हैं वो महंगी है तो मैं बोल रहा हूँ कि कुछ तो सस्ता कर लो फिर मैंने बोला और नहीं तो जस्ता ही सस्ता कर लो तो उदया से उदया से तो आ जाएगा उदयपूर और किस को सस्ता करना है जस्ते को सस्ता कर लो तो जस्ता सस्ता तो टिक लग जाएगा आपको जिंक नगरी याद हो गई 19 है डीग बर्तपुर को कहते हैं फवारों की नगरी अब डीग से हमने क्या देखना है डिग्गी और डिग्गी की उपर क्या लगा होता है फवारा लगा हुआ है वहां से पानी निकल रहा है और फवारा क्या कर रहा है फसल की अंदर उसको छड़काव कर रहा है उसका 23 अजमीर जिसको कहते हैं राडस्थान का मक्का और इसको राडस्थान का नाका भी कहते हैं इसको कैसी याद करेंगे देखो मैं बाई की उपर जा रहा था तो वहाँ पे पुलिस ने नाका लगा रखा था तो उन्होंने मेरे क्या मारा एक मुक्का मारा तो मैंने गर पे आके बताया होगा तो मैंने क्या बताया कि आज मेरे मुक्का मारा तो उन्होंने पूछा किस ने तो मैंने बोला पुलिस ने नाका लगा हुआ था रोड की उपर ऐसी बोलेंगे तो आज मेरे से क्या आजाएगा अजमेर मुक्का से आजाएगा मक्का और वहाँ पे क्या लगा था नाका जिसने मुक्का मारा क्यों मारा क्योंकि मेरे पास लाइसेंस नहीं था दिखाने को, मैं दिखानी रहा था तो यहां पे आपको याद हो जाएगा 21 है पुशकर अजमेर जिसको कहते हैं गुलाबों की नगरी देखो पुश से क्या आ जाएगा आपका पुशपा या पुशप, पुशप मतलब क्या होता है फूल होता है और फूल कौन सा है गुलाब का फूल तो गुलाबों की नगरी टिक लग गया 22 है अलवर अलवर को कहते हैं राडस्थान का कश्मीर काश मेरा भी कोई लवर होता कई बार बोलते हैं हम जब सिंगल लोग क्या बोलते हैं कि काश मेरा भी कोई लवर होता जब दोनों जो कपल्स हैं किसी को देखते हैं तो हम बोलते हैं कि काश मेरा भी कोई लवर होता तो काश मेरा काश मेरा से कश्मीर लवर होता से अलवर में देखो लवर मिल रहा है आपको लास्ट के जो तीन है वो 23 है बिवाडी अलवर इसको कहते है राजस्थान का आदूनिक मैंचेस्टर अब देखो यहां पे क्या है आदूनिक मतलब मौडन मैंचेस्टर क्या होता है वस्तर नगरी तो मौडन कपड़े खरीद कर हम किसको देते हैं अपने लवर को ही देते हैं तो अलवर तो आपको याद हो गया मतलब अलवर में कोई जगह है अब अगर वो modern कपड़े मांगेगी हमारी girlfriend तो हम उसको क्या बोलेंगे पहले इसका भाव तो देख ले इसका price तो देख ले कितना महंगा है तुने modern कपड़े पहन नहीं है जहर खाने को मेरे पास पैसे नही एसी बोलेंगे न तो बाव से क्या याद रखना है बिवारी बिवारी में आपको बाव मिल जाएगा और किसके साथ बात हो रही है लवर के साथ वो क्या बोल रही है कि modern कपड़े खरीद नहीं है वो बला कि बाव तो देख ले तो यहां से आपको टिक लग जाएगा 24 है सामबर जैपुर में है जो उसको कहते हैं साल्ट सिटी आपको पता है सामबर जो है वो एक डिश भी होती है खाने वाली तो उसमें क्या था नमक कम था तो मैंने उसमें साल्ट डाल दिया तो यहां से टिक लग गया 25 जालरा पाटन जालावाड में जो है इसको कहते हैं गंटियों का नगर देखो जालरा पाटन में आपको क्या मिल रहे है टन और टन की अवाज कब आती है जब गंटी बजती है स्कूल वाली स्कूल में जब गंटी बजती थी तो क्या आवाज आती है टन तो टन किसमें आ है जार्रा पातन में और गंटियों का नगर 26 है बांस वाड़ा आदिवासियों का शेहर बांस किसमें से आती है आदिवासी लोगों में जो जंगलों में रहते हैं आती हैं ऐसे याद करना है इसको ठीक है 27 है बाटाडू का कुवा जो की बाड मेर में है इसको कहते हैं रेगि में जल ही होगा और कुछ तो होगा नहीं तो टिक लग जाएगा मतलब जल महल है यह 28 है नाकोडा बाड मीर राज्य का मेवा नगर तो मैं मेवे लेक है आया और अपने फ्रेंट से पूछा है मैंने कि मेवे मेठी हैं ना वो बोला ना कोडे हैं वो क्या बोला ना कोडे हैं कई बार आपने देखा होगा जैसे बादाव अगरा हैं वो क्या निकल जाते हैं कडवे निकलते हैं तो वो बोला ना कोडे हैं तो ना कोडा से ना कोडा याद रहेगा मेवों की बात तो मेवा नगर हो गया 29 है परतापगड इसको कहते हैं राज्य की रादा नगरी देखो आपको पता है जो दारा सिंग था वो काफी परतापपी था ठीक है तो दारा तो आपके पास है नहीं दारा को उल्टा कर लो दा पीच्छे कर दो रा आगे कर दो तो क्या बन जाएगा रादा तो रादा नगरी परतापगड दारा परतापपी था तो टिक लग जाएगा 30 है हमारा 12 बारा को कहते हैं वरा नगरी देखो बारा वरा हाँ एक जैसा साउंड आ रहा है 12 वरा बारा तो 12 वरा नगरी टिक लग जाएगा सीधा ही 31 है हमारा करोली जिसको कहते हैं डांग की रानी देखो करोली में आपको मिल रहा है कि क्यूं तुने रोला मचा रखा है कई बार बोलते हैं का रोला मचा रखा है तुने डांग है मेरे पास एक लगाऊंगा तेरी ठीक है तो क्यूं तुने रोला मचा रखा है रोला क्या होता है नॉइस ठीक है तो का रोली क्यों रोला मचा रखा है डांग है मेरे पास लगाओं क्या तेरे को ठीक है तो यहाँ पर डांग की रानी टिक लग जाएगा 32 है हमारा दॉलपूर रेड डाइमड तो मेरे पास एक diamond पड़ा तो जैसे मैंने बाहर निकाला अपने दोस्त को दिखाया तो वो बोला red कैसे हुआ पड़ा है तो मैंने उसको बोला कि मैंने दोया ही नहीं इसको कभी दोता तो मैं हूँ नहीं तो दॉले तो वो क्या बोला मुझे, इसको दोले diamond होए वो चमकना तो चाहिए ना red सा हुआ पड़ा है, मिट्टी सी लगी पड़ी, यह मैला हुआ पड़ा है, red सा हुआ पड़ा है तो इसको दोले इसको अच्छे से, तो दोले से क्या आ जाएगा? दौल्पूर आ जाएगा 33 है मचकुंड दौलपुर तीर्थों का बांजा देखो एक ये बांजी है जो तीर्थों के हैं मतलब इतना बड़ा टाइटल इन्होंने ले रखा है बांजोंने कि तीर्थों का बांजा है वो और एक हमारे वाले बांजी है खानने के अलावा उनको कुछ सूचता ही नहीं है सारा टाइम खाना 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 या टॉइस चाहिए इनको और एक यह हैं जिन्होंने इतना बड़ा टाइटल ले लिया अब मच क्यों रहे हो जल रहे हो ना उसके उस वाले बांज जैसी जो इतना बड़ा टाइटल ले रखाए मचो मत कुछ करकी दिखाओ तो यहां से आपको याद रखना है कि मचो मत कई वरत रहें जलने लग जाते हैं किसी की तारिफ हो जाती है बच्चे तो यहां पर मच से आजाएगा मच कुंड और बांजा तो तीर्थों का बांजा टिक लग जाएगा 34 और 35 आपको पता है दोनों ही कन्फ्यूज करते रहते हैं दोनों जो चीज़ें वो रारसमंद में हैं हल्दी गाटी और दिवेर गाटी हल्दी गाटी को बोलते हैं राडस्थान का थर्मोपली और इसको बोलते हैं राडस्थान का मेराथ्थान इसको कैसे याद करना है देखो दी वेर दी वेर को आपको पढ़ना है दी वार D-War, War, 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 War उपर करेंगे मरहम तो मर आ रहा है मेराथर में आपको मर मिल रहा है टिक लग गया अब मरहम करने के लिए मैंने क्या किया थर्मोस में हल्दी बर ली कई बार होता है कि चोट की उपर या गाव की उपर हम हल्दी लगा देते हैं तो हमने किसमें बरली थर्मोस के अंदर तो थर्मोस में क्या बरी है हल्दी बरी है तो हल्दी गाटी तो टिक लगेगा थर्मोस वाले के साथ थर्मो परली और वार हुआ तो चोट लगी तो मरहम लगाने के लिए हमने बरी थी हल्दी तो मरहम से मेरा थन आपको टिक लगाना है तो ये 35 टोटल मैंने आपको टिक से याद करवा दिये होपसो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी थेंक यू